Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो Physics के लिए मिले थे भाई साहब साढ़े पाँच दिन, है ना। तो जो भी बच्चे शुरू से लगे हुए हैं, मतलब 28 की शाम से लग गए थे या दोपहर बाद लग गए थे पेपर देने के बाद, केमिस्ट्री का पेपर देने के बाद, तो उनकी प्रिपरेशन मेरे ख्याल से सही चल रही होगी, अच्छी चल रही होगी। अभी ये वीडियो जो है वो लास्ट दो दिन के लिए कि जो बच्चे भी लास्ट दो दिन में Physics को प्रिपेयर करना चाहते हैं तो वो इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। अगर किसी को लग रहा है कि मैं तो स्टार्टिंग से पढ़ रहा हूँ, 28 की शाम से पढ़ना शुरू कर दिया था, तो बेशक इस वीडियो को बंद कर सकते हैं, है ना। बट मैं पहले ही बता रहा हूँ कि ये वीडियो Physics लास्ट दो दिनों में आप लोगों को किस तरीके से कवर करनी है ये चीज बता रही होगी। और दूसरी बात, जिन बच्चों का म्यूजिक का एग्जाम है कल, तो कॉमन सी बात है यार, उन बच्चों ने 28 से पढ़ना ही शुरू किया होगा, क्योंकि 28 की शाम, 1 तारीख और 2 तारीख, ढाई दिन उनके वो हो गए। और आज उनका म्यूजिक की प्रिपरेशन चल रही है, कल वो म्यूजिक का एग्जाम दे के आएंगे, आधे दिन तक वो आधा दिन कल का वेस्ट जाएगा, मतलब उसके बाद डेढ़ दिन मिल रहा है। तो कहने का मतलब उनको लगभग लगभग 4 दिन मिल रहे थे Physics के अंदर जो म्यूजिक वाले बच्चे थे, तो उन्होंने भी अपनी एडजस्टमेंट कर रखी होगी। जिनका म्यूजिक का एग्जाम नहीं है और लास्ट दो दिन में Physics पढ़ना चाहते हैं, इस वीडियो को देख सकते हैं और इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना, बहुत ज्यादा हेल्प होगी आप लोगों की। ओके बेटा, चलिए तो आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात बोलूंगा कि यार हमारे पास जो Physics का एग्जाम वो कितने नंबर का आने वाला है, जस्ट अ मिनट, कितने नंबर का आने वाला है भाई साहब? वो आने वाला है हमारे पास 70 नंबर का। सबको पता है ये तो, हाँ सर ये सारी चीजें हमें पता है। बट एक मिनट आगे बढ़ने से पहले देखो यार, जब भी हम कोई भी चीज सोचते हैं या कोई चीज हमें एग्जीक्यूट करनी होती है, उसके लिए एक प्लान तैयार करना होता है। तो वही चीज अगर लास्ट के दो दिनों में अगर Physics पढ़नी है और चाहते हैं कि बहुत अच्छे नंबर आए, और नंबर सिर्फ यार ये स्ट्रेटजी की वीडियो देखने से नहीं आएंगे, मैंने पहले ही बोला है कि इस चैनल पे आप लोगों को पढ़ाया भी गया है, सब कुछ करवा दिया गया, full syllabus, full previous year, full MCQ, full notes, case based आ रहे हैं अभी भी, कल भी आएंगे, ठीक है। तो सब कुछ आप लोगों को करवा दिया गया और उसके बावजूद फिर आप लोगों को गाइड किया जा रहा है। ये नहीं है कि सिर्फ बता दी स्ट्रेटजी और आ जाएंगे नंबर, ठीक है। तो अगर अच्छे नंबर लाने हैं तो प्लान पहले से तैयार करना होगा, तो इसलिए स्ट्रेटजी वीडियो भी देखनी बनती है। अब देखो यार 70 नंबर का हमारा पेपर आने वाला है, ये तो सबको पता है। अब देखो अगर मैं बात करूं यार किसकी, इंग्लिश की, केमिस्ट्री की, बायो की या मैथ्स की, इन अगर इन मेन मेन सब्जेक्ट जो मैंने उठाए हैं साइंस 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 स्टूडेंट के लिए, तो ये जो सब्जेक्ट्स है ना भाई, इनकी जो एग्जाम आते हैं वो इजी आते हैं, इजी या मॉडरेट आप लोग बोल सकते हो। लेकिन Physics एक ऐसा अकेला सब्जेक्ट है जो इन सबसे थोड़ा सा ऊपर आता है, इन सबसे थोड़ा ऊपर आता है। हालांकि देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि तुम्हें डरा रहा हूं कि यार पेपर बहुत ज्यादा मुश्किल आने वाला है, मैं सच्चाई बता रहा हूं बस तुम्हें कि भाई इनसे थोड़ा सा हार्ड आएगा, इनसे थोड़ा सा हार्ड रहेगा, ठीक है। और दूसरी बात, और ये भी नहीं है कि यार Physics के अंदर अच्छे नंबर नहीं आते हैं, बहुत अच्छे नंबर आते हैं, इवन इनसे भी अच्छे आ जाते हैं, ठीक है।
क्योंकि थोड़ा सा जो मार्किंग होती है, मतलब जो पेपर चेकिंग होती है, थोड़ी मतलब ढीली की जाती है, यार चलो बच्चे ने ये लिखा है तो इसके नंबर मिलेंगे इसको, ठीक है, कभी कभार मिल जाते हैं, कोई सज्जन पुरुष बैठे हो तो। अब सुनो यार ध्यान से, तो मतलब हमें थोड़ा सा इनसे ज्यादा प्रिपरेशन करनी होगी, ज्यादा मेहनत करनी होगी इन सब्जेक्ट में। मान लो इन पे तुमने अगर दो दिन लगा के मेहनत करी थी, मतलब अगर इनके टाइम पे तुम एक एक दिन में बारह बारह घंटे पढ़े थे, तो भाई Physics के टाइम में पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ना ही पड़ेगा, और लास्ट के दो दिनों में तो बहुत ज्यादा, ठीक है ना। अब सुनो ध्यान से भाई, सत्तर नंबर का पेपर है, उसमें से मैं ये बोल सकता हूं आप लोगों को कि भाई छप्पन नंबर तो हमें मीन्स सब टीचर्स को या बच्चों को पहले से आइडिया होता ही है कि यार इतने ये छप्पन नंबर ये टॉपिक्स कवर कर रहे होंगे। और वो कहां से कवर होते हैं, वो कहां से कवर होते हैं भाई, कहां से पता लगता है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से पता लगता है बेटा जी। कहां से पता लगता है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से पता लगता है। तो भाई कहने का मतलब आप लास्ट के दो दिन जब पढ़ रहे हो तो आप एक चीज ध्यान में रखना, एटी ट्वेंटी रूल के ऊपर फोकस करना, ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिनमें से लगभग लगभग छप्पन नंबर जो है वो कवर होंगे, अस्सी परसेंट जो है वो कवर होगा मार्क्स का। तो भाई ये एट्टी ट्वेंटी रूल क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से है, तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है Physics का, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक का, Physics Exposed वाला, ठीक है, वो देख सकते हो आप, चैनल पर ही है, बस अगर यूट्यूब पे लिखना चाहते हो तो ऐसे लिख लेना, physics exposed by Sunil Jangra, ठीक है, तो आप लोगों को मिल जाएगी पूरी की पूरी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे भेजी हुई है। ये चीज क्यों मैं आप लोगों को पहले बोल रहा हूँ कि ये चीज जरूर देखनी है, क्योंकि यार हमें पता होगा जब हम कोई चैप्टर पढ़ेंगे और उसमें कोई टॉपिक हमें पता लगेगा ये ये टॉपिक्स तो सर ने इंपॉर्टेंट बताए हुए हैं, ये टॉपिक बहुत जल्दी पढ़ना है, इसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, इनको तो छोड़ना नहीं है। इंपॉर्टेंट का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ इंपॉर्टेंट करके जाओ, इंपॉर्टेंट का मतलब ये होता है कि इनको छोड़ के नहीं जाना है, उनको सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करनी है, उनकी सबसे ज्यादा रिवीजन करनी है, समझे चीजों को। ओके, अब बात करते हैं आगे। दो दिन आपके पास दो दिन है। देखो यार, जिनको नहीं पढ़ना है उनके लिए तो ये साढ़े पांच दिन भी कम थे, और जिनको पढ़ना है उनके लिए दो दिन भी बहुत है, ठीक है। और पढ़ने से ही होगा, बात करने से या सिर्फ वीडियोस देखने से, स्ट्रेटजिक वीडियो देख ली हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला, सच्चाई यही है। दो दिन आप लोगों को मिल रहे हैं तो मैं बोलूंगा कि भाई दो दिन को आप अपने टाइम टेबल के अकॉर्डिंग सेट कर लो, मतलब इन दो दिन के लिए एक बढ़िया वाला टाइम टेबल बना लो यार, ठीक है। सर अब लास्ट के दो दिन में क्या टाइम टेबल बनाए भाई, जिन्होंने साढ़े पांच दिन में से तीन दिन अगर खराब कर दिए, या मैं बोलूं साढ़े तीन दिन अगर खराब कर दिए, तो कहीं ना कहीं वो फिर नेक्स्ट एक दिन और खराब कर सकते हैं, एक दिन क्या लास्ट के दो दिन भी खराब कर देंगे, जीरो हो जाएंगे, नील हो जाएंगे। तो इसलिए आपको खुद भी सोचना है कि यार मेरे जो पीछे वाले दिन गए हैं, तीन साढ़े तीन गए हैं दिन जो चले गए वो क्यों गए हैं, क्योंकि तुम एक मैनेजमेंट नहीं कर पाए टाइम की। तो भाई ये लास्ट के दो दिन में सबसे पहले आप टाइम टेबल सेट कर लो। आज इस वीडियो को देखने के बाद सोने से पहले भाई साहब कल का प्लान, फोर्थ ऑफ मार्च का जो प्लान है उसको बना के सोना, फोर्थ ऑफ मार्च का जो प्लान है उसको बना के सोना, और जब चार तारीख को सोओगे तो पांच तारीख का प्लान बना के सोना है आप सबको, ठीक है। क्योंकि यार हमें पता होगा कि मुझे सुबह किस टाइम उठना है, कल क्या क्या चीजें कवर करनी है सब पता होगा, ठीक है। अब इन दो दिनों में आप लोगों को कंप्लीट सिलेबस भी करना है, प्रीवियस ईयर भी करने हैं, एमसीक्यू भी करनी है। अगर आप लोगों के पास टाइम बचेगा तो आप एनसीईआरटी के भाई साहब सोल्ड एग्जाम्पल भी कर सकते हो। क्या कर सकते हो? Solved example. मैं बार बार बोल रहा हूं कि अगर तुमने पहले एनसीईआरटी नहीं पढ़ी तो अभी पढ़ने का फायदा नहीं है, लेकिन अगर तुम्हारे पास टाइम बच रहा है, तुम सोच रहे हो कि यार मैं पढ़ लूंगा एनसीईआरटी, तो तुम सिर्फ और सिर्फ सोल्ड एग्जाम्पल देख जाना, और हो सके तो जो मैंने इंपॉर्टेंट बता रखे हैं वही देख जाना, बहुत होंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। चलो अब सर आपने बता दिया कि दो दिन का टाइम टेबल बना ले, ठीक है, कि पहले चार चार तारीख का बना लेते हैं फिर पांच का बना लेंगे, जैसे चार का एग्जीक्यूट होगा तो पांच का बना लेंगे, ठीक है। तो कंप्लीट कैसे करें सिलेबस को? हाँ जी, कंप्लीट कैसे करना है सिलेबस को, देखो यार, तो मैं आप लोगों को बोलूंगा कि डे वन मतलब चार मार्च को आप क्या करो, आप अपना सिर्फ थ्योरी पोर्शन पकड़ो। क्या पकड़ो? सिर्फ आप अपना थ्योरी पोर्शन पकड़ो, ओके। अब उससे पहले थ्योरी पोर्शन पकड़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे कि कौन कौन से आसान चैप्टर हैं, मतलब जो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी, जिनकी थ्योरी बस देखने मात्र से खत्म हो जाती है कि भाई हाँ तीन तीन घंटे लगाए और सारे चैप्टर जो मैं बताऊंगा अभी वो हो जाएंगे। एक चैप्टर आप लोगों के पास चैप्टर नंबर फिफ्थ, एक चैप्टर आप लोगों के पास चैप्टर नंबर एट, एक चैप्टर है चैप्टर नंबर थर्टीन और थर्टीन, ठीक है, और एक चैप्टर है भाई साहब चैप्टर नंबर या तो इलेवेंथ में बोल सकता हूं, या फिर कई बच्चों को सिक्स्थ लग सकता है, या फिर कई बच्चों को ट्वेल्व लग सकता है, ठीक है, ट्वेल्थ लग सकता है, ठीक है भाई। तो मतलब चार चैप्टर ऐसे हैं। देखो यार, किसी बच्चे को जरूरी नहीं है कि ग्यारहवां चैप्टर आसान लगे, उसको छठा भी लग सकता है, किसी को बारहवां। कभी कई कलाकार होंगे बोल देंगे कि सर हमें तो तीनों ही मुश्किल लगते हैं, वो फिर अलग बात है। मतलब पांचवा, आठवां, तेरहवां चैप्टर भाई साहब इतने आसान है, इतने छोटे हैं, बहुत जल्द हो जाएगा इनका। आप क्या करो, इनके सिर्फ आप लोगों को क्या करना भाई साहब, इनकी समरी पढ़ो, इनकी आप समरी पढ़ो तीन चैप्टर की, और इनके प्रीवियस ईयर कर लेना, ठीक है, ओके ओके ओके। अब आप लोगों के पास कितने चैप्टर बचेंगे? 14 चैप्टर में से तीन तो आसान हो गए हैं, तो 11 चैप्टर बच रहे हैं भाई, ठीक है। अगर किसी को इनमें से भी कोई एक आसान लगता है तो वो भी देख लेना। तो 11 चैप्टर आप लोगों को निपटाने हैं। अब निपटाने कैसे हैं, जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग बोला कि कैसे पढ़नी है, मतलब क्या क्या चीजें आप लोगों को फॉलो करनी है वो बताऊंगा मैं। देखो यार, या तो तुम लोग क्या करो, नोट से पढ़ लो, चैप्टर फर्स्ट पढ़ा, चैप्टर टू पढ़ा, चैप्टर थ्री पढ़ा, फोर्थ पढ़ा, फिफ्थ पढ़ा, सिक्स पढ़ा, सेवन्थ पढ़ा, सब चीजें आप लोगों ने पढ़ ली। मतलब पहले दिन जो आप लोगों की चार तारीख है, चार मार्च, उसको आपने पूरे का पूरा अपना थ्योरी पोर्शन कवर कर देना है। और हो सके तो जब आप थ्योरी पोर्शन कवर कर रहे हो तो आप लोग अपने साथ में रफली, सिर्फ साथ में रफली रफली क्या बनाते चले, शॉर्ट नोट्स बनाते चले कि भाई आप लोगों ने इस चैप्टर में क्या क्या चीजें पढ़ी हैं, उनको अपनी भाषा में लिख लो यार। वो कहते हैं ना डॉक्टरी की भाषा होती है, वो राइटिंग गंदी गंदी सी मार देते हैं, वो अपने हिसाब से लिख लो, सजा धजा के लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हें लास्ट में वही चीज काम आने वाली है। ओके चलो, एक तो तरीका हो गया कि नोट्स से आप लोगों ने रिवाइज कर लिया, या फिर आप वन शॉट वीडियोस को फॉलो कर सकते हो।
या फिर आप वन शॉट वीडियोस को फॉलो कर सकते हो। चैनल पे सब कुछ है, चैनल पे अपलोडेड है भाई one shot video, individual chapters की भी है और पूरी सिलेबस की भी है। इंडिविजुअल चैप्टर की देखना चाहते हो तो इंडिविजुअल चैप्टर की देख लेना, या फिर 24 घंटे का एक वीडियो भाई साहब वो देख लेना, उसको थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के देखना, 1.5x पे देख लेना। आ, मतलब आपने क्या किया है, डेढ़ गुना स्पीड कर ली है, तो लगभग लगभग यार ये 24 से तो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, ठीक है। देखो एक की स्पीड पर चल रहे हो तो आप लोगों के पास कितना है, 24 घंटे में कवर हो, लेकिन डेढ़ घंटे में देखोगे तो बहुत जल्दी कवर होगा। 15 घंटे तो आप कर ही दोगे, 15 नहीं करोगे तो 16 घंटे में, बट एक दिन में आपका सिलेबस हो रहा है ना। वीडियो के थ्रू नहीं जाना चाहते, नोट्स के थ्रू कर लो। नोट्स कहाँ पे है, टेलीग्राम पे है भाई साहब, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हर एक चीज के नोट्स है। आपको फुल नोट्स चाहिए, शॉर्ट नोट्स चाहिए, आपको फॉर्मूला शीट चाहिए, चीट शीट चाहिए, आपको चेकलिस्ट चाहिए, कुछ भी चाहिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है सब कुछ। मैं बार बार बोल रहा हूं कि भाई साहब यहाँ पे सिर्फ आप लोगों को बहकाया नहीं जाता है कि भाई हो जाएगा, नहीं, पहले चीजें करवाई जाती है, फिर उनको एग्जीक्यूट कराने के लिए प्लान बताया जाता है, ठीक है। चलो तो बता दिया पहले दिन आपको क्या करना, अपना सिलेबस पूरा करना है। तो दूसरे दिन क्या करना भाई साहब, दूसरे दिन आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। अब प्रीवियस ईयर के भी दो तरीके हैं, वही जैसे ऊपर बताया कि या तो आप चैप्टर वाइज कोई पीवाईक्यू की बुक होगी आप लोगों के पास, उसमें पिछले पांच साल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, ठीक है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो। जो तुम्हें लग रहा है कि क्वेश्चन नहीं आ रहा है, एटलीस्ट पांच साल तक के तो करो भाई, मतलब कम से कम पांच साल तक के क्वेश्चन होने चाहिए आप लोगों के, ठीक है। अगर तुम्हारी थ्योरी अच्छी हो गई है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने में उतना टाइम नहीं लगेगा, एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे में सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं हिसाब लगाऊं तो लगभग लगभग दस घंटे के अंदर तुम प्रीवियस ईयर कर लोगे, दस घंटे के अंदर तुम प्रीवियस ईयर कर सकते हो भाई साहब, हो जाएंगे। अब कई बच्चे बोलेंगे क्या इस टाइम पे हमें न्यूमेरिकल अलग से करने होंगे, भाई इतना टाइम नहीं है ना कि न्यूमेरिकल अलग से करें। जो तुम प्रीवियस ईयर कर रहे हो उसमें न्यूमेरिकल भी आएंगे, कॉन्सेप्चुअल भी आएंगे, इवन एमसीक्यू भी कुछ ना कुछ आ रहे होंगे। दस ग्यारह घंटे के अंदर तुमने वो चीजें कवर कर दी। या तो आप क्या कर सकते हो, खुद की प्रैक्टिस से कर सकते हो, या फिर चैनल पे अपलोडेड है भाई साहब ग्यारह घंटे का एक वीडियो, उसको भी अगर आप वन पॉइंट फाइव एक्स पे देखते हो तो वो भी छह सात घंटे के अंदर निपट जाएगा, छह सात घंटे के अंदर निपट जाएगा। उसके बाद एमसीक्यू जरूर करने हैं भाई साहब, आप खुद से कर लेना, या फिर तीन घंटे के अंदर मैंने तीन साढ़े तीन घंटे के अंदर एक वीडियो डाला हुआ है, साढ़े तीन चार कुछ ऐसा ही है, टाइम मुझे ध्यान नहीं आ रहा, साढ़े तीन चार चार अगर भी है तो उसको भी अगर वन पॉइंट फाइव एक्स पे देखते हो, क्योंकि स्लो मैं पढ़ाता हूँ तो थोड़ा सा वन पॉइंट फाइव एक्स पे देख लेना ज्यादा सही रहेगा। तो वन पॉइंट फाइव एक्स पे देखोगे तो चार घंटे की वीडियो भाई ढाई घंटे में खत्म हो रही होगी, ठीक है। तो आप लोगों के यहाँ पे एमसीक्यू हो चुके हैं। अब मैंने स्टार्टिंग में ही बोल दिया था कि अगर तुम्हारे पास टाइम है, अगर तुम्हारे पास टाइम बचता है तो तुम एनसीईआरटी के सोल्ड एग्जाम्पल देख सकते हो। हो सकता है कि कई बच्चे इस वीडियो को देखने के बाद आज ही स्टार्ट कर दें या कहीं कल सुबह स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो उनके पास टाइम बच सकता है तो एनसीईआरटी के एग्जाम्पल कर सकते हैं जो इंपॉर्टेंट मैंने तुम्हें बता रखे हैं, ठीक है। अच्छा, क्या क्या चीजें आप लोगों को चैनल पे मिल रही है, ठीक है, तो वो मैं बता देता हूँ यार। फुल Physics आप लोगों को यहाँ पे है, चौबीस घंटे में दिया हुआ है मैंने यहाँ पे, ठीक है। फुल Physics है ट्वेंटी फोर आवर्स में, फुल PYQ है भाई ग्यारह घंटे में, ओके। और साथ में आप लोगों को यहाँ पे मैं बता दूं एमसीक्यू है ढाई सौ प्लस, वो पाँच घंटे या चार घंटे कुछ ऐसे का ही है, ओके। न्यूमेरिकल मैंने अपलोड किया हुआ है भाई साहब, तीन साढ़े तीन घंटे की वीडियो है, ठीक है, तीन साढ़े तीन। फुल नोट्स है, ठीक है, फुल नोट्स है। चीट शीट है भाई फॉर्मूला की, चीट शीट है यहाँ पे फॉर्मूलाज की, ठीक है, फॉर्मूला की। और ये चीजें हैं, साथ में जितने भी क्वेश्चन है मैं टेलीग्राम पे भेज ही रहा हूं, ठीक है। उसके बाद लास्ट दिन तुम्हें क्या करना है भाई साहब, लास्ट दिन तुम्हें क्या करना है, छह मार्च सुबह जल्दी उठना है भाई साहब, ठीक है। पांच को कोशिश करोगे अपना काम निपटा के जल्दी सो जाओ ताकि नींद पूरी हो जाए। मतलब इतनी ले लो कि भाई तुम इतनी नींद ले लो कि भाई कल को एग्जाम जब दो तो आपका सिर दुखे ना, ठीक है, या आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो, हेल्थ इश्यूज ना हो कि यार मुझे तो पेपर देख के ये चक्कर आने लग गए थे। तो इसलिए अपनी नींद पूरी करके जाना, कम से कम छह घंटे तो नींद होनी चाहिए, छह घंटे, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है। तो छह मार्च को जल्दी सुबह उठ के आपको क्या करना भाई, ऑल फॉर्मूला को रिवाइज करना है पेपर में जाने से पहले, ऑल फॉर्मूलाज को रिवाइज करना है पेपर में जाने से पहले। इस वीडियो में मैंने आप लोगों को सारी चीजें ये बताई है कि आप किस किस तरीके से करो, कहां कहां से पढ़ सकते हो, चैनल पे सब कुछ है। आप लोगों को अगर फुल सिलेबस यहाँ से करना तो यहाँ से कर सकते हो, प्रीवियस ईयर कर सकते हो, न्यूमेरिकल कर सकते हो, अपने नोट से पढ़ना है तो नोट से कर सकते हो, नोट्स मैंने दे रखे हैं, ठीक है। अब लास्ट टाइम पे पता क्या होता है कि कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको Physics का कुछ आता ही नहीं है, एबीसीडी ही नहीं पता होती, तो वो बंदे पता क्या करते हैं, वो अगर किसी के नोट्स भी अगर देखते हैं ना, पता क्या बोलते हैं, यार नोट्स बेकार है इसके, इससे मत पढ़ना। भाई साहब यूट्यूब पे सबसे बढ़िया best notes, digital notes physics के दे रखे हैं, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। अगर जिसको समझ नहीं आ रहे ना तो इसका मतलब उसकी एबीसीडी खराब है Physics की, उसकी खुद की एबीसीडी खराब है Physics की, ओके। और चैनल पे सब कुछ फ्री है और फ्री आता रहेगा। अगर कभी पेड भी हो तो वो बहुत कम प्राइस होगा, बहुत कम, चार सौ, पांच सौ, छह सौ, सात सौ। चलो ये दूसरी छोड़ो इस बात को, ठीक है, ये नेगेटिव चीजों की तरफ हम नहीं जाते हैं। तो भाई आप किस तरीके से लास्ट दो दिन में Physics पढ़ सकते हो वो मैंने बता दिया है। कल बच्चे ये भी कमेंट करेंगे कि सर आप लास्ट एक दिन का प्लान ले आओ, तो वो भी मैं बता दूंगा, लेकिन वो एक रिवीजन प्लान होगा कि आप लोग रिवीजन कैसे कर सकते हो। ओके बेटा, चलिए तो बस मैं यही बोलूंगा कि आपके पास अभी भी टाइम है, दो दिन का टाइम है भाई साहब। अगर आप पंद्रह पंद्रह घंटे भी पढ़ते हो तो तीस घंटे में आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो, बट दिल से पढ़ना होगा, जी जान लगानी होगी, ठीक है। चलिए तो इसी के साथ इस वीडियो, इस सेशन को करते हैं समाप्त, मिलते हैं जल्दी से नए सेशन में। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।